अब देखिए नेक्स्ट वीडियोज में आपको हम बिवरेज प्लांट्स या पेय पदार्थ, पेय पदार्थ, इससे पहले हमने बताया था स्पाइसेस, मसाले। ये स्पाइसेस से पहले fibre yielding plants, oil producing plant and cereals, ये सारे आपको लिंक पर आप डाउनलोड कर सकते हैं सभी। पूरा मैटर बहुत अच्छा है और इनमें से पूछा जाएगा, पूरा पेपर आपका इसी से आएगा। अपने डाउनलोड करके या कैसे भी इसको कलेक्ट करके साइड लिंक पर जा कर के आप प्राप्त कर सकते हैं। तो इसमें देखिए बिवरेज प्लांट टी, जिसको चाय कहते हो, सभी यूज़ करते हैं। क्या है ये, इसका botanical character Camellia sinensis small S and family Theaceae, जिसको चाय कहेंगे। क्या होता है ये, देखो डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ होगा। वैसे तो नेटिव प्लेस इंडिया माना जाता है, इसके अलावा चाइना में भी इसको मानते हैं। इंडिया एंड चाइना दोनों का, दोनों ही नेटिव प्लेस इसके होते हैं। ये कमर्शियल स्केल पर इसका कल्टीवेशन, ये कमर्शियल स्केल पर इसका कल्टीवेशन बहुत विस्तारित रूप से किया जाता है, जबकि इंडिया में बहुत लार्ज स्केल पर जैसे असम, दार्जिलिंग एंड केरला इत्यादि में किया जाता है। अब देखिए बॉटनिकल कैरेक्टर्स में सब वही पढ़ोगे जितने ये प्लांट्स पढ़ोगे, botanical characters, origin and distribution और इसका उपयोग। देखो ये भी एवरग्रीन प्लांट होता है, एवरग्रीन प्लांट और बहुवर्षीय होता है और ये 9 से 15 मीटर की ऊंचाई में इसका प्लांट होगा हाइट में, अर्थात कह सकते हो कि लगभग ये 9 से 15 मीटर की ऊंचाई वाला पौधा होता है। और इसकी प्लांट्स की लीफ से, लीव्स या फ्लावर से सुखा करके इसको प्रोसेस द्वारा चाय तैयार की जाती है शुष्क रूप में, जिसका उपयोग हम चाय के रूप में पेय पदार्थ में करते हैं। इसमें एक बात और सुने, जैसे मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि बिवरेज प्लांट का इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस या बिवरेज प्लांट क्या हो, क्या होते हैं, किसी एक प्लांट्स के बारे में बताइए, तो ये नोट्स में पूरे में आपको मिल जाएगा मैटर साइट लिंक पर जा कर के। फिर भी हम इसको बताते हैं, अगर लॉन्ग में पूछ लिया जाए तो आपको ये देना पड़ेगा प्रोसेस ऑफ टी, जैसा आपने शुगर केन में दिया था। फिर आपको प्रोसेस ऑफ टी इसका पूरा बताना पड़ेगा।
लिखा भी हमने इसकी निम्न फोर कमर्शियल कैटेगरीज के अंतर्गत मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। कौन सी? Black, green, semi fermented tea और ब्रोकन टी। चार रूपों में इस टी को मार्केट्स में उतारा जाता है और हम लोग उसे विभिन्न नामों से इसको खरीदते हैं। देखो ये प्रोसेस पूरा लिखा है, इसकी प्रोसेस कई स्टेप्स में कंप्लीट होती है। सबसे पहले लीव्स की वेदरिंग की जाती है, इसमें क्लीन हेल्दी लीव्स कलेक्ट की जाती हैं। ये लिखा है clean, C L E A N, clean and healthy, स्वस्थ लीव्स कलेक्ट करने के बाद लीव्स की रोलिंग की जाती है, सुखा करके पत्ती सूखे, और उसके बाद अनेक शेप को सूक्ष्म करके ड्राई किया जाता है। जो बड़ी पत्ती होंगी कुछ, उनको छोटे रूपों में लिया जाता है और ड्राई हुई लीव्स टैंक करने के बाद उनका ग्रेडिंग अलग किया जाता है, जो टी की क्वालिटी के आधार पर उसकी ग्रेडिंग के अनुसार पैकिंग की जाती है। क्योंकि इसमें भी बताया कि कई प्रकार की होंगी और जो अच्छी उत्तम होगी उसको आप कास्टली रूप में ख़रीदते हो, वो अन्य नाम से होगी, दूसरी होगी लो क्वालिटी, तो दो तीन क्वालिटी में ये होती है। प्रोसीजर एक ही होता है इनका। जैसे देखो broken orange, flower, broken orange, orange red broken, इस तरह से ये broken orange, flower, broken orange, फिर ऑरेंज रेड ब्रोकन, ठीक इस तरह से इन नामों के द्वारा इसको पैकिंग करते हैं। अब देखो इसकी कुछ important varieties, T V twenty three and P V nine, ये इसकी वैरायटी है। ठीक, तो बिवरेज प्लांट्स क्या होते हैं? वे प्लांट्स जिनसे हम पेय पदार्थ के रूप में कुछ उपयोग में लाते हैं, जैसे आपने चाय पढ़ा और दूसरा Coffee. Coffee और चाय दोनों में थोड़ा डिफरेंस है। चाय को आप उनकी लीफ से प्राप्त करते हो और Coffee को किससे करेंगे? उसके सीड, बीज, बीज द्वारा Coffee प्राप्त करेंगे। एक मिनट इसके इस पर नज़र डाल लो, बॉटनिकल नेम इसका क्या होगा? कॉफिया अरेबिका रूबिएसी फैमिली का सदस्य है जिससे Coffee कहते हैं। कहाँ पाई जाती है?
देखो साउथ एब्सीनिया, साउथ एब्सीनिया में Coffee को खोजा गया था। इसके बाद ये tropical rain forest of Ethiopia नामक जगह पर कल्टीवेट किया गया। प्रेजेंट टाइम में ये इंडिया में कर्नाटका तथा केरला इत्यादि में जगह-जगह पर इसका कल्टीवेशन किया जाता है। और मुख्य रूप से इसका कल्टीवेशन देखें तो श्रीलंका और जावा, सुमात्रा, वेस्ट इंडिया में होता है। किसका? Coffee का। अगर आपको ये भी क्वेश्चन लॉन्ग में पूछा जाए तब आप, तब भी आपको इसका पूरा प्रोसेस देना पड़ेगा, जैसे Coffee का था। बोटनिकल करेक्टर्स में ये सेम उसी की तरह एवरग्रीन प्लांट होगा, देखो ये लिखा है। और इसका फ्रूट स्मॉल छोटा आस्फुटनशील जिसे इंडिजेंस कहेंगे, और इसमें सीड होंगे, सीड द्वारा ही Coffee प्राप्त करोगे। प्रोसेसिंग ऑफ Coffee मतलब कैसे इसको बनाओगे। देखो ये क्या लगा, सबसे पहले Coffee के सीड्स को प्राप्त करके ड्राई किया जाता है, इसके बाद इन्हें साफ करके मशीन द्वारा पीसा जाता है। सीड्स को रोस्टेड करके ग्राइंडर की सहायता से पाउडर के रूप में प्राप्त कर लिया जाता है। ये हो गया इसका प्रोसेस। और पाउडर के रूप में ही हम Coffee को यूज में लाते हैं। अब जरा यूजेस देख लीजिए, यूज में क्या है ये। Coffee का यूज बॉडी को स्टिम्युलेट, बॉडी को stimulate, S T I M U L A T I, stimulate करने के अलावा आइसक्रीम, कैंडल, ये है C A N D L E, candle बनाने में किया जाता है। इसकी इंपॉर्टेंट वैरायटीज देख लीजिए एक minute. S I N first, S I N second, S I N third and S I N three R. ये इसकी कुछ इम्प्रूव्ड वैरायटीज़ हैं जो ग्रो की जाती हैं। अब देखें आप नेक्स्ट पेय पदार्थों में इसके अलावा आपके आ गए फाइबर यील्डिंग प्लांट्स।